हलो गाइस स्वागत है हमारे यूटुप चैनल ये आर बिजन्स आडिया में लेकर आएं एक और धह्माके दार वीडियो इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे प्रीप के बारे में बताएगे कैसे बिजन्स के बारे में बताएंगे जिस बिजन्स को आप करके अच्छी खासी कम कमाई कर सकते हो अगर आप चाहो तो दिन के 500-1000 रुपिया कमा सकते हो इसके लिए आपको करना पड़ेगा अगर करोगे तब Aegis अगर आप लगन से इस काम को करते हैं तो आप कुछ मेनद कर करके अच्छी खासी कमाई कर सकते हो तो आपको कोई दुकान बनवाने की जरूरत नहीं कोई 10 लाख 5 लाख रुपे की जरूरत नहीं अगर आपके पास 10-5,000 रुपे ही हैं तो उसी से आपका बिजनिस शुरू हो सकता है और कमाई आप महीने की 10-20,000 रुपे कमा सकती हो वो भी अपने घर से अगर आप गवों से हो बिहास से हो तो इस बिजनिस को कर सकती हो और चीखासी कमाई कर सकती हो अगर आप सहर में भी रहते हो तो आप सहर में भी इस बिजनिस को कर सकती हो सो गाइस हम आपको बता दें जितने भी बड़े बड़े बिजनेसमेन हैं इन लोगों न भी कभी इसी तरह से बिजनेस किया हैं जब जाके आज बहुत मुकाम पर पहुंचे हैं अगर आप चाहो तो छोटे से लेवल से सुरू करके आप अपने बिजनेस को दस गुना जादा पढ़ा सकते हैं अगर आप आज दस अजार रोपे से शुरू करते हो तो चाहर पंज साल बाद आप उसी बिजनेस को दो लाग रोपे का इंवल्ट कर सकते हो तो यह सब शिर्णश में हो सकता है तो चाहतस आपको करना पड़ेगा तो हो सकता करने के लिए आपको 10-5000 रुपे की जरूरत पड़ेगी ले चलते हैं सीधे टॉपिक की ओर नुट्रामा आज आज आपके बीच में ले आये हैं एक और नया टॉपिक इस टॉपिक के बारे में इस चॉकलेट के बारे में बताएंगे कि हो तो कितने मारण सकते हैं अगर आप एकंदार हो तो आप वाली देरी मिलेक की डिमांड काफी ज्यादा है और बहुत स्वाधेस्ट और बहुत मजेदार चोड़िट रुपे में पड़ेगा और जो में चोकलिट हैं वह हैं 200 रुपे की तो गाइस यह आप पर करता है कि आप किस तरह से अगर आप एक होल सेलिंग हो तो आप किस तरह से 30 रुपे 40 रुपे कमा सकती हो अगर आप दोको अंदार हो तो आपको एक पेटी खरीदनी पड़ेगी जब एक दिब्बा आपको 130 रुपे में पड़ेगा तो आपको 70 रुपे का एक दिब्पे पर प्रूफिट है तो अच्छी खासी आमदान ही है तो ऐसी तरह बिजनिस से देखने के लिए वनी रहे हमारी चैनल में जब तक कि नवसकार अगर हमारी चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और जादा से जादा से शियर करें और बेल आइक अंदवाना ना भूले जिससे हमारा वीडियो आप तक सबसे पहले को मैं